Hello guys, Aditya classes exam Guru channel में आप सबका स्वागत है। टीम द्वारा टेस्ट पेपर तैयार किया गया है UPHESC 2023 के लिए, जो स्पेशल तौर पे अनुभवी टीचरों द्वारा बनाया गया है, अनुभवों द्वारा। इसमें आपको ये टेस्ट पोर्टल है जिसका रेट उन्नीस सौ निन्यानवे है, लेकिन अभी लिमिट समय के लिए नौ सौ निन्यानवे में दिया जा रहा है। ये टेस्ट पोर्टल में फ्री है आपको पीडीएफ नोट्स हिंदी इंग्लिश में, मॉडल पेपर सौ से ऊपर है हिंदी इंग्लिश में, सिलेबस वाइज टेस्ट है पीडीएफ के साथ, इसकी भी उसमें हर यूनिट में पड़ा हुआ है। ग्रुपिंग टेस्ट इसमें हो ही रहा है, बीच में हमेशा होता रहता है, आप देख सकते हैं। Rank per day grouping test होता है शाम को पाँच बजे। साल भर पेपर पड़ा हुआ है चौदह से इक्कीस तक, आप देख सकते हैं हिंदी इंग्लिश में। सिक्स यूनिट टेस्ट है और टेस्ट की वैलिडिटी एग्जाम तक है। अगर आपको ये अच्छा लगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आप जो नंबर दिखाई दे रहा है इस पर हेलो लिख के भेजें, आपको इसका लिंक भेज दिया जाएगा। आप उसे इंस्टॉल करके अगर आपको अच्छा लगे तो आप जो है उसे फ्री में पड़े पीडीएफ टेस्ट को देखकर परचेज कर सकते हैं। और टेलीग्राम ग्रुप में आप चाहें तो ज्वाइनिंग ले सकते हैं, वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और ये एग्जाम तक इसकी वैलिडिटी रहेगी, एग्जाम तक इसको अपडेट किया जाएगा। आइए देखते हैं आज के क्वेश्चन पेपर को। हाल ही में क्रिकेट खिलाड़ी शेन वार्न का निधन हो गया, यह किस देश के खिलाड़ी हैं? ऑप्शन दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया। आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया के शेन वार्न थे। दक्षिण अफ्रीका के विषय में आप जानते होंगे, दक्षिण अफ्रीका के जो है डेन प्रोटोरियस और हाशिम अमला हैं, जिन्होंने अभी हाल में क्रिकेट से संन्यास लिया। और दक्षिण अफ्रीका के विषय में जानते होंगे 2023 में जो क्रूनल नेशनल पार्क श्योपुर मध्य प्रदेश में है, वहाँ से चीता आया है। और 22 में बताया गया था कहाँ से आया है, नामीबिया से आया है। दक्षिण कोरिया के विषय में आप जानते होंगे, सैमसंग कंपनी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, सैमसंग कंपनी किस देश का है? दक्षिण कोरिया का। और मोदी जी को दिया जाने वाला सियोल शांति पुरस्कार दो जो उन्हें दिया गया था वो किस देश का है? तो सियोल शांति पुरस्कार दक्षिण कोरिया का है। आपको बताना है अभी पिछले वर्ष कमेंट में 2022 में सियोल शांति पुरस्कार किसे दिया गया और जिसे दिया गया उसका संबंध इंटरनेट से है, ठीक है, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तीसरा ऑप्शन जापान दिया है। जापान के विषय में जानते होंगे, जापान के वर्तमान में पीएम फुमियो किशिदा है। और फुमियो किशिदा किसके जगह पे हुए हैं? शिंजो आबे के जगह पे हुए हैं। और शिंजो आबे कौन राजनेता हैं? जापान के वो पूर्व प्रधानमंत्री जिन्हें जनसभा में गोली मारकर हत्या कर दी गई, नाम क्या था? शिंजो आबे। वर्तमान में जापान के प्रधानमंत्री कौन है? Fumio Kishida. Question number दो, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में निर्मित घातक बीमारी सर्वाइकल कैंसर की पहली वैक्सीन का नाम क्या है? ऑप्शन है सर्वावेक, इनकोवर्ट, कोविशील्ड, कोवैक्सीन। आंसर होगा सर्वावेक। और आप जानते होंगे इनकोवाट क्या है? इनकोवाट नोजल वैक्सीन है, यानी कोविड की नाक से दी जाने वाली वैक्सीन का नाम क्या है? इनकोवाट। कोविशील्ड के विषय में आप जानते होंगे, कोविशील्ड किसने तैयार किया? तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने तैयार किया, जिसका मुख्यालय पूना में है और जिसके प्रमुख कौन है? साइरस पूनावाला हैं। याद रखिएगा, साइरस पूनावाला पिछले वर्ष इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया। कोवैक्सीन आप जानते होंगे, कोवैक्सीन भारत बायोटेक कंपनी द्वारा बनाया गया, जिसका मुख्यालय हैदराबाद में है और इसके हेड कौन है भारत बायोटेक कंपनी के? कृष्णा एला और सुचित्रा एला। हेड के विषय में मैं क्यों बता रहा हूँ? क्योंकि हेड को पिछले वर्ष पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया, यानी पद्म भूषण पुरस्कार कोविशील्ड के हेड यानी सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के हेड साइरस पूनावाला को दिया गया और कोवैक्सीन के हेड कृष्णा एला और सुचित्रा एला को भी पद्म भूषण पुरस्कार 2022 का दिया गया और लोगों को भी दिया गया। यहाँ आप प्रश्न ऑप्शन में जो दिया है उससे हम लोग चर्चा कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में जल जीवन मिशन योजना के तहत कौन सा राज्य हर घर जल प्रमाणित पहला राज्य है? ऑप्शन है राजस्थान, दूसरा उत्तर प्रदेश, गोवा और महाराष्ट्र। आंसर होगा गोवा। यहाँ मैं आपको दो कंफ्यूजन दूर कर दूं, अगर यही प्रश्न पूछे कि भारत में जल जीवन मिशन के तहत 100% घर जल हर घर प्रमाणित वाला राज्य, तो आंसर होगा गुजरात। याद रखिएगा, 100% जब पूछेगा तो गुजरात लगाएंगे और यहाँ लिखा है कौन सा राज्य हर घर जल प्रमाणित वाला पहला राज्य बना, तो यहाँ गोवा लगाएंगे। आप राजस्थान के विषय में जानते होंगे। अगर आपसे पूछा जाए उड़ान योजना, उड़ान योजना किस राज्य का है, तो राजस्थान का है। उड़ान योजना में क्या हुआ, तो 10 से 45 वर्ष की उम्र के जो है उम्र के महिलाओं को मुफ्त सैनिटरी नैपकिन वितरण किया गया। किस योजना के तहत? उड़ान योजना के तहत, ठीक है। और दूसरा राजस्थान का एक और योजना मैं बता रहा हूं जो इंपॉर्टेंट है, बैक टू वर्क योजना। बैक टू वर्क योजना क्या है? बैक टू वर्क योजना के तहत 3 वर्ष के भीतर, याद रखिएगा, 15,000 महिलाओं को निजी क्षेत्र में रोजगार देने का लक्ष्य रखा गया है। बैक टू वर्क योजना यानी महिलाओं की दो योजना, उड़ान योजना और दूसरा बैक टू वर्क योजना किस राज्य का है? राजस्थान का। उत्तर प्रदेश का आप जानते होंगे पंचामृत योजना, यानी किसानों की आय बढ़ाने के लिए जो योजना उत्तर प्रदेश में चलाई गई उसे पंचामृत योजना के नाम से जाना जाता है। महाराष्ट्र में आप जानते होंगे जीवला योजना के विषय में जेल में बंद कैदियों को पचास हजार रुपए का लोन दिया प्रदान करने की व्यवस्था की जाए, यह जीवला योजना के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, जीवा कार्यक्रम किस के द्वारा चलाया गया? यानी जीवा कार्यक्रम ऑप्शन है एसबीआई, नाबार्ड, आरबीआई, ग्रामीण बैंक। तो जीवा कार्यक्रम आंसर होगा नाबार्ड। जीवा कार्यक्रम क्या है? याद रखिएगा, प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए जो कार्यक्रम चलाया जाता है, चलाया गया, उसे जीवा कार्यक्रम कहा जाता है। यानी जीवा कार्यक्रम कृषि आधारित कार्यक्रम है। आपके एग्जाम में पूछ दे कि नाबार्ड की स्थापना कब हुआ तो 12 जुलाई 1982 लगाइएगा। नाबार्ड बैंक के विषय में आप जानते होंगे, ग्रामीण क्षेत्रों में वित्त देने के लिए बैंक है। एसबीआई की भी स्थापना कब हुआ, एसबीआई का रजिस्ट्रेशन कब हुआ, तो 1 जनवरी 1955 को। ठीक है, आप जानते होंगे 1921 के जो है तीन बैंकों को मिलाकर एक बैंक बना दिया गया जिसका नाम क्या था, इंपीरियल बैंक। और 1 जनवरी 1955 को इसी का नामकरण क्या कर दिया गया, जो है SBI, State Bank of India. ठीक है, आरबीआई के विषय में जानते होंगे, आरबीआई की स्थापना 35 में होती है और इसका राष्ट्रीयकरण कब होता है, 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है, और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, ग्रामीण बैंक के विषय में जानते होंगे, 2 अक्टूबर 1975 को इसकी स्थापना होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल में किस हास्य कलाकार का निधन हुआ? चार ऑप्शन में पहला ऑप्शन सिद्धू मूसेवाला, दूसरा समर बनर्जी, तीसरा राजू श्रीवास्तव और चौथा राकेश झुनझुनवाला। तो याद रखिएगा, हास्य कलाकार में राजू श्रीवास्तव जी कानपुर के थे, इनका निधन हुआ। बहुत दुख की बात है और आज भी इनके प्रोग्राम को देखने पर जो है हर व्यक्ति मुस्कुरा देता है। सिद्धू मूसेवाला के विषय में जानते होंगे, ये पंजाबी गायक है, इनकी हत्या कर दी गई। समर बनर्जी के विषय में जानते होंगे, इनका निधन हो गया, ये फुटबॉलर थे। और राकेश झुनझुनवाला के विषय में प्रश्न आ सकता है, क्योंकि भारत में इकोनॉमिक बाजार में भारत का सबसे बड़े शेयर निवेशक अगर कोई है थे तो राकेश झुनझुनवाला थे। इन्हें भारत का बिग बुल के नाम से उपाधि दिया गया था। Next question, red data book किसके द्वारा जारी किया जाता है? ऑप्शन है पहला आईयूसीएन, दूसरा यूएनडीपी, तीसरा यूएनईपी, चौथा यूएनओ। आंसर होगा आईयूसीएन। और इसके विषय में डिटेल देखा जाए, आईयूसीएन, आईयूसीएन का फुल फॉर्म क्या होगा? तो International Union for Conservation of Nature. याद रखिएगा, आईयूसीएन की स्थापना कब होता है? तो अक्टूबर 1948 में, 1948 में होता है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो स्विट्जरलैंड में है, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। तो आईयूसीएन का काम क्या है? इसका काम है कि विश्व स्तर पर विभिन्न जातियों का संरक्षण करता है और उन्हें रेड डाटा बुक में लिखता है। ठीक है, और आप जानते होंगे रेड, रेड पेज में जो है जो विलुप्त हो चुका, जो समाप्त हो चुका उन जानवरों को, और वैसी तरह पेज बना हुआ है, और जो सुरक्षित है उसे ग्रीन में और बाकी पिंक में रखता है। ठीक है, यूएनडीपी, यूएनडीपी जानते होंगे, यूएनडीपी का जो है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम इसका फुल फॉर्म है। और यूएनडीपी के विषय में बताए गए थे आपको कि इसकी स्थापना 1965 में होता है, इसका जो है मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। और यूएनडीपी क्या करता है, मानव विकास सूचकांक जैसे कई जो है आर्थिक जो है ये निकालता है। यूएनईपी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यूएनईपी यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम, इसकी स्थापना 1972 में होती है स्टॉकहोम सम्मेलन में, याद रखिएगा। स्वीडन के स्टॉकहोम सम्मेलन में यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम का जो है गठन होता है। इसका हेडक्वार्टर नैरोबी यानी केन्या देश की, यानी अफ्रीका महाद्वीप का एक देश केन्या, जिसकी राजधानी नैरोबी में होता है। यह क्या करता है कि पर्यावरण दिवस की मेजबानी कौन करेगा, पर्यावरण संबंधित कार्य को विश्व स्तर पर यह देखता है। चौथा ऑप्शन देख रहे होंगे यूएनओ। यूएनओ के विषय में आप जानते होंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ स्थापना 24 अक्टूबर 1945 और हेडक्वार्टर कहाँ है इसका, मुख्यालय कहाँ है, न्यूयॉर्क। वर्तमान में कौन है, एंटोनियो गुटरस। एंटोनियो गुटरस कहाँ है, ये है जो है इसके हेड है। एंटोनियो कोस्टा कौन है, तो एंटोनियो कोस्टा और एंटोनियो कोस्टा पुर्तगाल के पीएम है और एंटोनियो गुटरस भी कहाँ के हैं, तो पुर्तगाल के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जोड़ा गलत है? Keibul Lamjao national park Mizoram Manipur, Ramganga national park Uttarakhand, South Button Andaman Nicobar में, हिमिस्क राष्ट्रीय पार्क लद्दाख में। अब आपको बताना है इसमें से कौन सा गलत है। किताब में देखेंगे आपको लग भी रहा होगा, सब सही लग रहा होगा, लेकिन जब याद रखिएगा 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर राज्य को तोड़कर जब दो केंद्रशासित प्रदेश बनाए गए तो वहीं हिमिस्क राष्ट्रीय पार्क जो है जम्मू कश्मीर के बजाय लद्दाख में हो गया। और इसका आंसर होगा गलत जोड़ा कौन सा है, याद रखिएगा गलत जोड़ा कौन सा होगा इसमें से, केबुल लामजाओ, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क, याद रखिएगा ये मणिपुर में है, यही गलत है क्योंकि जो है केबुल लामजाओ नेशनल पार्क लोकटक झील में है, जिसे भारत का इकलौता तैरता हुआ झील कहा जाता है। आपको बताए थे हम कि जो भी शब्द इकलौता, जो भी कंटेंट इकलौता होगा वह एग्जाम का समझ लीजिए दामाद होगा, बहुत खातिर बातिर होगी, अक्सर पूछा जाएगा एग्जाम में। तो केबुल लामजाओ नेशनल पार्क कहाँ है, लोकटक झील मणिपुर में है, ठीक है। हिमिस्क राष्ट्रीय पार्क लद्दाख कर दीजिएगा, जैसे ठीक वैसे ही जैसे पूछता है कि वर्तमान में सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश, तो इस समय लद्दाख है, लेकिन जब लद्दाख नहीं बना तो अंडमान निकोबार था। आज भी कुछ किताबों में अंडमान निकोबार लिखा हुआ है, आप क्या लगाएंगे, लद्दाख, ठीक है। भारत का नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर ए हो जाएगा सातवां का। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का प्रथम जैविक केंद्र शासित प्रदेश, याद रखिएगा ऑप्शन है सिक्किम, लक्षद्वीप, छत्तीसगढ़, बिहार। तो आंसर होगा लक्षद्वीप। भारत का प्रथम जैविक केंद्र शासित राज्य पूछेगा तो लक्षद्वीप, लेकिन यही प्रश्न अगर घुमा दे कि भारत का प्रथम जैविक राज्य क्या होगा तो सिक्किम लगाइएगा, याद रखिएगा सिक्किम, ठीक है। आपके एग्जाम में पूछे नाथुला दर्रा कहाँ है तो क्या लगाएंगे, सिक्किम। सिक्किम की राजधानी क्या है आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपसे पूछेगा बिहार के विषय में, तो सबसे अधिक घनत्व, जनसंख्या घनत्व किसका है, बिहार का है।
सबसे कम साक्षरता बिहार का है, सबसे अधिक गरीबी बिहार में है। तो ऐसे देखिएगा, सबसे अधिक तंबाकू तंबाकू सबसे अधिक इसमें गुजरात में हो रहा है, लेकिन सबसे अधिक खपत कहाँ होता है? छत्तीसगढ़ में। सबसे अधिक खाने वाले लोग तंबाकू कहाँ है? छत्तीसगढ़ में। Next question next question, Bharat की सेमी हाई स्पीड ट्रेन का नाम क्या है? चार ऑप्शन, सुपर वास्की ट्रेन, दूसरा विवेक ट्रेन, तीसरा टी अठारह या वंदे भारत एक्सप्रेस, चौथा वंदे मातरम। आंसर होगा टी अठारह, इसी को वंदे भारत एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है। अब चार ऑप्शन में देखते हैं, उसका पोस्टमार्टम किया जाए। सुपर वास्की ट्रेन, आप जानते होंगे सुपर वास्की ट्रेन भारत की सबसे लंबी मालगाड़ी है, लगभग तीन किलोमीटर लंबी है। विवेक एक्सप्रेस भारत की सबसे लंबा यात्री ट्रेन है, याद रखिएगा, डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी चलता है। और टी अठारह सबसे तेज चलने वाला फास्ट गाड़ी भारत का बना हुआ चेन्नई इंटीग्रल फैक्ट्री चेन्नई से बना हुआ है। सोचिए, सबसे पहला वंदे भारत एक्सप्रेस जो है मोदी जी ने झंडा दिखाया था बनारस से कहाँ, दिल्ली तक के लिए। ठीक है, तो आंसर होगा टी अठारह, याद रखिएगा। अब बुलेट ट्रेन बन रहा है, ऑप्शन में बताइए बुलेट ट्रेन कहाँ से कहाँ तक बिछ रहा है, इसकी स्पीड साढ़े तीन सौ नियर अबाउट होगी, तो बताइए ये तो लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से है। तो बुलेट ट्रेन कहाँ से कहाँ बन रहा है, अब बुलेट ट्रेन का जहाँ से चलेगा पहला स्टेशन कौन होगा आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में पथरी बना होता है, चार ऑप्शन, पहला ऑप्शन सिल्वर आयोडाइड का, दूसरा कैल्शियम ऑक्सलेट का, तीसरा सोडियम थायोसल्फेट का और चौथा इोसिन का। अब बताइए भाई क्या होगा इसमें से। तो मानव शरीर में पथरी बना होता है, पथरी कैल्शियम ऑक्सलेट का बना होता है। रट जाइए, जो न रटे उसे तीन बार बोलिएगा calcium oxalate, calcium oxalate, calcium oxalate, रटा जाएगा। ठीक है, ऑप्शन में देखिए दिया हुआ आंसर क्या होगा, दूसरा कैल्शियम ऑक्सलेट। तो पहला सिल्वर आयोडाइड दिया है, सिल्वर आयोडाइड क्या है, तो कृत्रिम वर्षा है। ठीक है, सोडियम थायोसल्फेट फोटोग्राफी में प्रयोग होता है। इोसिन, इोसिन भी जो है चुनावी स्याही कहते हैं, सोडियम नाइट्रेट भी इसे कहा जाता है। ठीक है, याद रखिएगा सुकुमार सेन के समय ये हो, ये इोसिन ये होता है जो स्याही होता है, इसका कोई विकल्प अभी तक नहीं है। ठीक है, ग्यारहवां देखिए क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन 1938 में अध्यक्ष थे, कौन अध्यक्ष थे? चार ऑप्शन दिया है, पहला पंडित जवाहरलाल नेहरू, दूसरा दिया है सुभाष चंद्र बोस, तीसरा दिया है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और चौथा दिया है पट्टाभी सीतारमैया। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन 1938 के अध्यक्ष थे, आंसर होगा सुभाष चंद्र बोस, याद रखिएगा। ठीक है, और दूसरा क्या पूछेगा कि एक तो याद रखिएगा, इसी हरिपुरा अधिवेशन में एक प्रश्न छुपा हुआ हिडन क्वेश्चन है कि इसी हरिपुरा अधिवेशन में राष्ट्रीय नियोजन समिति की स्थापना होती है 1938 में ही, जिसके प्रथम अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू रहते हैं। फिर से सुन लीजिएगा, सुभाष चंद्र बोस 1938 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन के अध्यक्ष होते हैं, लेकिन यहीं पर राष्ट्रीय नियोजन समिति की स्थापना होती है जिसके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू होते हैं। उन्नीस सौ उनतालीस में 1939 में तीसरा जो ऑप्शन दिया है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के विषय में बता दें आपको, त्रिचुरी में अधिवेशन होता है और वहाँ भी सुभाष चंद्र बोस जीत जाते हैं, याद रखिएगा। लेकिन गांधी जी एक स्टेटमेंट कह देते हैं कि पट्टाभी सीतारामैया की हार, यानी सुभाष चंद्र बोस के अगेंस्ट में पट्टाभी सीतारामैया उठे रहते हैं तो ये हार जाते हैं। तो गांधी जी का एक स्टेटमेंट आता है, पट्टाभी सीतारामैया की हार मेरी हार है। जैसे ये बात सुभाष चंद्र बोस सुनते हैं तुरंत इस्तीफा दे देते हैं और यहीं से एग्जाम में प्रश्न पुटअप होता है कि 1939 के त्रिचुरी अधिवेशन में अध्यक्ष कौन होते हैं, कौन थे, तो राजेंद्र प्रसाद। तो कौन जीते थे? सुभाष चंद्र बोस। इस्तीफा कौन देते हैं? सुभाष चंद्र बोस। तो राजेंद्र प्रसाद उन्नीस सौ उनतालीस के कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष होते हैं। एक और प्रश्न आता है कभी-कभी उनतालीस के, याद रखिएगा, अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस के खिलाफ कौन उठे थे, तो पट्टाभी सीतारामैया उठे थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक, सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक दयानंद सरस्वती द्वारा किस भाषा में लिखा गया? भाई देखिए, वीडियो जो लोग स्टूडेंट हैं हमारे गुरु मानते हो, वो लाइक जरूर कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, पॉसिबल हो तो शेयर जरूर कर लीजिए बिना कहे, ईमानदारी से। मैं नहीं देख रहा हूँ, सुन रहा हूँ, ऊपर वाला देख रहा है, सुन रहा है और वो सब कुछ देखता रहता है। इसीलिए हर काम अपनी ईमानदारी से करना चाहिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक ज़रूर करना चाहिए, सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। हम लोग का टेलीग्राम चैनल है, उसमें आपको ज़रूर ज्वाइन कर लेना चाहिए। सभी सूचनाएं उसमें दी जाती हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो सत्यार्थ प्रकाश अक्सर आ चुका है, दयानंद सरस्वती द्वारा किस भाषा में लिखा गया? ऑप्शन है संस्कृत, अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू। तो आंसर होगा हिंदी में लिखा गया। अब आप हमको बताएंगे संस्कृत के जनक भारत में किसे कहा जाता है? तो संस्कृत के जनक भारत में पाणिनि को कहा जाता है। पाणिनि की पुस्तक का नाम अष्टाध्यायी है, याद रखिएगा। और अंग्रेजी के जनक भारत में कौन है? मैकाले हैं। मैकाले किसके समय आए थे? तो विलियम बैटिंग के समय आए थे। मैकाले कौन है? विधिवेत्ता हैं, वकील हैं, कानून के जानकार हैं। मैकाले ने भारत में कौन सी थ्योरी दिया था? फिल्ट्रेशन थ्योरी दिया था, निस्यंदन सिद्धांत दिया था, जिसके साथ समाज के उच्च वर्ग को निःशुल्क अंग्रेजी सिखाया जाए, इस शर्त पे कि वो अपने नीच वर्ग को वैसे ही निःशुल्क इंग्लिश सिखाएगा। और उसके बाद चौथा, तीसरा ऑप्शन देखिए, हिंदी जो दिया है, जो आंसर सही है, हिंदी खड़ी बोली के जनक कौन है? अमीर खुसरो, याद रखिएगा। अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी के दरबारी कवि थे। अमीर खुसरो को उपाधि तोता हिंद दिया गया था। तबला के, सितार के, गिटार के, खड़ी बोली के जनक कौन है? अमीर खुसरो।
और अगर आपके एग्जाम में पूछ दे कि आधुनिक खड़ी बोली के जनक, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र लगाइएगा। उर्दू के जनक भारत में कौन है? तो वल्दिकनी। तो आपको प्रश्न एक और बताना है, मुगल दरबार में वह कौन था जिसने अपनी मुगल दरबार की भाषा फारसी से उर्दू कर दी? तो याद रखिएगा मोहम्मद शाह रंगीला। मोहम्मद शाह रंगीला ने क्या किया कि मुगल दरबार की राजभाषा फारसी से उर्दू में कर दिया। मुगल दरबार की भाषा क्या थी? फारसी थी। लेकिन बाबर ने अपनी पुस्तक बाबरनामा किस भाषा में लिखा? तुर्की में लिखा। ये प्रश्न अक्सर आता है, याद रखिएगा। भाषा के विषय में अक्सर प्रश्न आते हैं। ये समझ लीजिए ये ऑडियो क्लास है इसलिए लंबा हो रहा है, और ये सुन के भी कुछ प्रश्नों को आप चाहिए। आप तीस प्रश्न का टारगेट हम लोग इसमें रखे हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ तीस प्रश्न के कई गुना प्रश्न आपको बता दूँ ताकि मुझे खुशी मिले। याद रखिएगा, अक्सर पूछता है कि बौद्ध ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए? पाली में। जैन ग्रंथ तो प्राकृत में। सम्राट अशोक का किसमें? तो प्राकृत में। तो याद रखिएगा संतों का साधुकर्णी भाषा, तुलसी जी का, तुलसीदास जी का अवधी भाषा, सूरदास जी का ब्रज भाषा, मुगलों की दरबार की भाषा फारसी अक्सर इस एग्जाम में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर मंडल में लेटा हुआ ग्रह किसे ग्रह को कहा जाता है, किसे कहा जाता है? ऑप्शन है मंगल मार्स, बृहस्पति जुपिटर, शनि सैटर्न, अरुण वीनस। आंसर होगा अरुण वीनस। याद रखिएगा जो है मंगल, मंगल रात में लाल दिखाई देता है और मंगल ग्रह का ही सबसे छोटा उपग्रह जो है, याद रखिएगा सबसे छोटा उपग्रह डिमोस है और मंगल ग्रह को ही बायोसिग्नेचर के नाम से जाना जाता है। वैज्ञानिक कहते हैं कि मंगल ग्रह पर ही जीव संभव है क्योंकि यहाँ सेल्यूलोज पाया जाता है, मीथेन पाया जाता है। जहाँ मीथेन पाया जाता है वहाँ सेलुलोज पाया जाता है, जहाँ सेलुलोज पाया जाता है वहाँ पेड़ पौधे हो सकते हैं, यानी जीव संभव है। इसीलिए मंगल ग्रह को बायोसिग्नेचर के नाम से जाना जाता है। दूसरा ऑप्शन में दिया है जुपिटर। आप जानते होंगे आपके एग्जाम में पूछ दे कुछ भी, सबसे भारी ग्रह, सबसे बड़ा ग्रह, सबसे विशाल ग्रह, सबसे तेज गति वाला ग्रह, तो याद रखिएगा बृहस्पति जुपिटर लगाइएगा। और बृहस्पति का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? गैनीमेड। अभी एक चर्चा का विषय है कि सबसे अधिक उपग्रह शनि का है कि बृहस्पति का है, तो कहीं कहीं शनि का लिख के आ रहा है, मैं खुद कह रहा हूँ, लेकिन अक्सर एग्जाम में उपग्रह बृहस्पति का एक कर रहा है। एग्जाम से कुछ दिन पहले मैं इस पर डिटेल जितने भी डाउट सेक्शन है उसका मैं नोट कर लिया हूँ डायरी में, उसको डिस्कशन कर दूंगा। ठीक है, शनि, शनि सैटर्न, याद रखिएगा गैसों का गोला किसे कहते हैं? तो गैसों का गोला शनि को कहा जाता है। और इसके उपग्रह का नाम क्या है? टाइटन नाम है। याद रखिएगा टाइटन। नई खोज के अनुसार सबसे अधिक उपग्रह शनि का कहा जाता है। अरुण के विषय में बताए थे, अरुण के बाद कौन सा ग्रह है सूर्य की दूरी के हिसाब से? अरुण के बाद है क्या? वरुण है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, बाजार व्यवस्था लागू करने वाला प्रथम शासक कौन था? ऑप्शन फिरोज शाह तुगलक, नेक्स्ट सम्राट अशोक, नेक्स्ट अलाउद्दीन खिलजी, उसके बाद सिकंदर लोदी। आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी। याद रखिएगा, भारत में बाजार व्यवस्था लागू करने वाला प्रथम शासक अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी को द्वितीय सिकंदर या सिकंदर सानी के नाम से जाना जाता है। याद रखिएगा, अलाउद्दीन खिलजी अस्थायी सेना रखने वाला प्रथम शासक, दक्षिण भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम शासक, सैनिकों को नगद वेतन देने वाला यानी इक्ता व्यवस्था समाप्त करने वाला प्रथम शासक, बाजार व्यवस्था लागू करने वाला प्रथम शासक अलाउद्दीन खिलजी, भूमि नापने का पैमाना बिस्वा कर, करने वाला अलाउद्दीन खिलजी, द्वितीय सिकंदर, सिकंदर सानी, अलाउद्दीन खिलजी। याद रखिएगा, चेहरा प्रथा सैनिकों के लिए, दाग प्रथा कौन लगाया? अलाउद्दीन खिलजी। घरी कर, चराई कर कौन लगाया? अलाउद्दीन खिलजी। जो आपके एग्जाम में पूछ सकता है सब कुछ उसके विषय में बोल दे रहा हूँ, जो जो मुझे याद आ रहा है। और मैक्सिमम एग्जाम में हम लोग देखते हैं यही सब आता है। दस बारह साल का हम लोग को कंपटीशन क्लासेस लेने का ही अनुभव है। उसके बाद चौथा ऑप्शन देखेंगे सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी के विषय में क्या जानते हैं आप? सिकंदर लोदी ने आगरा शहर को स्थापित कर दिया। आप जानते होंगे आगरा शहर में जो किला है, लाल किला, उस जिसे उत्तर प्रदेश का लाल किला कहा जाता है, उसको अकबर ने बनाया था। लेकिन आगरा शहर की स्थापना किसने किया था? इसी सिकंदर लोदी ने किया था। और सिकंदर लोदी के समय ही कबीर साहब जानते होंगे, कबीर साहब समकालीन थे। और कबीर साहब का जन्म कहाँ हुआ था आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। यही सिकंदर लोदी जो गुलरुखी के नाम से कविता लिखता था, इसने संगीत पे एक पुस्तक लिखी जिसका नाम था लज्जत सिकंदरी। याद रखिएगा, भूमि मापने का पैमाना उनतालीस थर्टी नाइन उंगली, ये गज सिकंदरी नाम से इसी ने किया था। और इसके बाद इकतालीस उंगली जो है अकबर ने कर दिया। आप ऑप्शन देख रहे होंगे फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यानी सल्तनत काल का अकबर किसे कहा जाता है? तो फिरोज शाह तुगलक को कहा जाता है। जौनपुर शहर को अपने चचेरे भाई जौना खां की याद में किसने बसाया? तो फिरोज शाह तुगलक ने बसाया। याद रखिएगा, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आ सकता है कि मैरिज ब्यूरो, मैरिज ब्यूरो और रोजगार कार्यालय जो वर्तमान में आज भी चल रहा है, किस सल्तनत काल के शासक की देन है? तो फिरोज शाह तुगलक की देन है। याद रखिएगा, फिरोज शाह तुगलक दीवान बंदगाह या दीवान खैरात दो था, दीवान बंदगाह, दीवान खैरात नाम का विभाग खोला था। फिरोज शाह तुगलक के विषय में कहा जाता है कि इसने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगा दिया। भारत में जजिया कर मोहम्मद बिन तुगलक ने लगाया था। याद रखिएगा, सॉरी, जजिया कर सात सौ बारह ईस्वी में जो है मोहम्मद बिन कासिम जो आक्रमण किया था वो लगाया था और इसने ब्राह्मणों के ऊपर फिरोज शाह तुगलक ने लगा दिया। सम्राट अशोक ने अपनी युद्ध नीति कलिंग युद्ध के बाद बदल दी, तो कलिंग किस राज्य में है? तो याद रखिएगा, कलिंग उड़ीसा में है।
अभी हाल में विश्व हॉकी कप हुआ कलिंगा स्टेडियम, पूछेगा कलिंगा स्टेडियम कहाँ है, उड़ीसा लगाइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के राज्यों और केंद्रशासित राज्यों की संख्या कितनी है? ऑप्शन है 28, 9 केंद्रशासित राज्य, ऑप्शन है राज्य 28 केंद्रशासित राज्य 6, ऑप्शन है राज्य 28 और केंद्रशासित राज्य 8, और ऑप्शन है 29 राज्य और 6 केंद्रशासित राज्य। आंसर होगा इसका तीसरा आंसर 28 राज्य और 8 केंद्रशासित राज्य। याद रखिएगा दो तीन बिंदु, जब भी राज्य बनते हैं एग्जाम से प्रश्न आते हैं। 2000 में भी देखा था हमने, 14 में भी देखा था तेलंगाना की जब स्थापना हुआ, और इधर अब देख रहे हैं जब ये 19 में स्थापना हुआ, यानी 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर को तोड़कर केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख बनाया गया। 26 जनवरी 2020 को दादरा नगर हवेली दमन दीव को जोड़कर एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया और 25 जनवरी 2020 को एंग्लो इंडियन का आरक्षण भारत में समाप्त कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, टीम द्वारा टेस्ट पेपर तैयार किया गया है UPHESC 2023 के लिए, जो स्पेशल तौर पे अनुभवी टीचरों द्वारा बनाया गया है, अनुभवों द्वारा। इसमें आपको ये टेस्ट पोर्टल है जिसका रेट उन्नीस सौ निन्यानवे है, लेकिन अभी लिमिट समय के लिए नौ सौ निन्यानवे में दिया जा रहा है। ये टेस्ट पोर्टल में फ्री है आपको पीडीएफ नोट्स हिंदी इंग्लिश में, मॉडल पेपर 100 से ऊपर है हिंदी इंग्लिश में, सिलेबस वाइज टेस्ट है पीडीएफ के साथ, इसकी भी उसमें हर यूनिट में पड़ा हुआ है। ग्रुपिंग टेस्ट इसमें हो ही रहा है, बीच में हमेशा होता रहता है, आप देख सकते हैं। Rank per day grouping test होता है शाम को 5 बजे। सालवर्ड पेपर पड़ा हुआ है 14 से 21 तक, आप देख सकते हैं हिंदी इंग्लिश में। 6 यूनिट टेस्ट है और टेस्ट की वैलिडिटी एग्जाम तक है। अगर आपको ये अच्छा लगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आप जो नंबर दिखाई दे रहा है इस पर हेलो लिख के भेजें, आपको इसका लिंक भेज दिया जाएगा। आप उसे इंस्टॉल करके अगर आपको अच्छा लगे तो आप जो है उसे फ्री में पड़े पीडीएफ टेस्ट को देखकर परचेज कर सकते हैं। और टेलीग्राम ग्रुप में आप चाहें तो ज्वाइनिंग ले सकते हैं, वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और ये एग्जाम तक इसकी वैलिडिटी रहेगी, एग्जाम तक इसको अपडेट किया जाएगा। आइए देखते हैं आज के क्वेश्चन पेपर को। जो है प्रस्तावना की में कितने प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई है? प्रस्तावना में कितने प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई है? चार ऑप्शन, एक प्रकार, दूसरा दो प्रकार, तीसरा तीन प्रकार और चौथा पांच प्रकार। याद रखिएगा प्रस्तावना में पांच प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे यहीं इसी वक्त रट लीजिएगा। ये ऑप्शन देख रहे होंगे, पहला यानी प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन हुआ, तो एक बार संशोधन हुआ, याद रखिएगा। यानी पहला, प्रस्तावना में कितने प्रकार की समता की बात की गई है, तो दो प्रकार की समता की बात की गई है। दूसरा ऑप्शन, प्रस्तावना में कितने प्रकार की न्याय की बात की गई है, तो तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है। और प्रस्तावना में कितने प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई है, तो पांच प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल अधिकार में शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार है। तो मूल अधिकार में शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार है, चार ऑप्शन, अनुच्छेद 14 से 18, अनुच्छेद 19 से 20, अनुच्छेद 23 से 24, अनुच्छेद 29 से 30। याद रखिएगा, शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार, आंसर होगा चौथा अनुच्छेद 29 से 30 में। तो आप बताइए 14 से 18 अनुच्छेद, आर्टिकल 14 से 18 में क्या है? समानता का अधिकार है। अनुच्छेद 19 से 20 में क्या है? स्वतंत्रता का अधिकार है। अनुच्छेद जो है 23 से 24 में क्या है? तो शोषण के विरुद्ध अधिकार है। ये ऑडियो क्लास नहीं, ये बिल्कुल जो है याद करा दिया जा रहा है आपको, उससे संबंधित कोई भी चीज़ आपको एग्जाम में छूटे न। याद रखिएगा, हम लोग को भी थकान हो जाता है, बोलते बोलते प्यास लग जाती है, और वो थकान दूर करने का बस एक ही है, मोटिवेट करने का, आप लोग लाइक किया करिए, जो हम लोग के बीच में थकान दूर हो जाया करे, ताकि बहुत दिनों नहीं डेली आपको प्रश्न ऐसे बनाए, दो दो बनाए, लेकिन पता नहीं क्यों आप लोग देखते हैं हज़ारों में, लाइक नहीं करते हैं हज़ारों में। लाज राज्य के नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य के नीति निर्देशक निर्देशन, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत पर्यावरण एवं वनों का संरक्षण किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? अनुच्छेद 48, दूसरा अनुच्छेद 48 को, तीसरा अनुच्छेद 49 और चौथा अनुच्छेद 50। आंसर होगा दूसरा अनुच्छेद 48 का, यानी पर्यावरण एवं वन जीवों का संरक्षण। तो 48 में क्या है? 48 को मतलब ये हो गया, पहले में क्या है? 48 में कृषि एवं पशुपालन की व्यवस्था राज्य सरकार को करनी है। तो 49 में क्या है? तो राष्ट्रीय इमारत स्मारक भवन का निर्माण जो है 49 में है, या सुरक्षा। 50 में क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट है, 50 याद रखिएगा, कार्यपालिका और न्यायपालिका का पृथक्करण का वर्णन है अनुच्छेद 50 में। दोनों को अलग होना जरूरी है, तभी सुचारू रूप से कार्य न्याय हो पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में नाबार्ड बैंक के अध्यक्ष हैं अजय बंगा, आंद्रे ओजोले, साजी केवी, नागोजी ओकोंजो। तो आंसर होगा तीसरा साजी केवी। आप बताइए अजय बंगा कौन है? अभी वर्तमान में तो बने हैं विश्व बैंक के अध्यक्ष, कौन? अजय बंगा। यार रटे रहिएगा, किसकी जगह पे बने हैं? तो डेविड मलपास की जगह पे। डेविड मलपास की जगह पे कौन आ गए हैं? अजय बंगा, विश्व बैंक के अध्यक्ष, विश्व बैंक के अध्यक्ष। आंद्रे ओजोले कौन है? तो यूनेस्को प्रमुख है, ठीक है। आ, साजी के भी बताए हैं नाबार्ड के वर्तमान में अध्यक्ष, अब ये भी बदले हैं, एग्जाम में आ सकता है। नागोजी ओंकोजी कौन है? तो विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ के वर्तमान में हेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीसवां क्वेश्चन, भारत का लिंगानुपात सबसे अधिक व कम किस राज्य का है? चार ऑप्शन में पहला ऑप्शन राजस्थान और गोवा, दूसरा बिहार और अरुणाचल प्रदेश, तीसरा केरल और बिहार, चौथा केरल और हरियाणा। आंसर होगा केरल और हरियाणा। लिंगानुपात क्या होता है? लिंगानुपात एक हज़ार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या लिंगानुपात कहलाता है, यानी सबसे अधिक लिंगानुपात केरल का है और सबसे कम हरियाणा का है। अब देखिए, अब चर्चा करते हैं राजस्थान के विषय में। क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य क्या बताएँगे आप? अगर आपके एग्जाम में पूछ दे राजस्थान बताइएगा। और क्षेत्रफल में सबसे छोटा पूछे तो क्या बताएँगे? गोवा लगाइएगा। लेकिन जनसंख्या में सबसे बड़ा पूछे उत्तर प्रदेश लगाइएगा। जनसंख्या में सबसे कम पूछे तो सिक्किम लगाइएगा। फिर यहाँ देखिएगा बिहार का पूछे यानी जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक बिहार, तो सबसे कम जनसंख्या घनत्व अरुणाचल प्रदेश लगाइएगा। सबसे अधिक साक्षर केरल, तो सबसे कम साक्षर बिहार लगाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत का प्रथम विशेष, भारत का प्रथम विशेष आर्थिक जोन सेज कौन है? कांडला, सांताकुंज, कोच्चि, भदोही और नोएडा। याद रखिएगा विशेष आर्थिक क्षेत्र सेज की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में सबसे पहला कांडला बना। आंसर होगा कांडला। ठीक है, आपके एग्जाम में पूछे ये सभी जान देंगे सेज का, सेज का नाम है ये। ठीक है, आपके एग्जाम में पूछेगा उत्तर प्रदेश का कौन कौन है, तो भदोही और नोएडा। आप बताइए भदोही किस लिए प्रसिद्ध है? उत्तर प्रदेश का भदोही किस लिए प्रसिद्ध है? तो कालीन निर्माण के लिए। ठीक है, नोएडा क्यों प्रसिद्ध है? तो नोएडा को सिलिकॉन सिटी कहा जाता है। सिलिकॉन सिटी मतलब क्या? वह जगह जहां कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का काम अधिक होता है उसे सिलिकॉन सिटी कहते हैं। यानी उत्तर प्रदेश का सिलिकॉन सिटी नोएडा, भारत का सिलिकॉन सिटी बेंगलोर और विश्व का silicon city Los Angeles. Next question, Bharat में योजना आयोग की स्थापना कब हुआ? चार ऑप्शन, 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन, एक जनवरी 2015, 1 जुलाई 2017 और 15 मार्च 1950। याद रखिएगा योजना आयोग की स्थापना 15 मार्च 1950 को होती है। बाकी डेट के विषय में बताइए, नहीं जानते होंगे तो मेरे साथ बोलिए। 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को एनडीसी राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना, 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना, 1 जुलाई 2017 को जीएसटी की स्थापना। पंचवर्षीय योजना को कौन बनाता था? तो योजना आयोग बनाता था। उस पर आखिरी बार उस पर मोहर कौन लगाता था? तो 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन से बना जो एनडीसी वो मोहर लगाता था। इसको योजना आयोग को समाप्त करके कौन सा आयोग बन गया? नीति आयोग। तो चलिए कमेंट में बताइए कि नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे और प्रथम अध्यक्ष कौन थे। ठीक है, वीडियो जरूर लाइक कर दीजिए ताकि हम लोग का मोटिवेशन बने। वीडियो कैसा लग रहा है, क्या ऐसा वीडियो और बनाए, न बनाए, कम बनाए, समय लंबा करें, कम करें, कमेंट जरूर बताइएगा, फीडबैक जरूर दीजिएगा ताकि उसी हिसाब से और अच्छा हम लोग इसको सुधार करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन सी फसल जायद की है? सरसों, दूसरा गेहूं, तीसरा धान, चौथा खरबूज।
तो खरबूज जायद की फसल, आंसर होगा चौथा। तो फसल तीन प्रकार की आप जानते होंगे, रबी की फसल जो जाड़े में होता है रबी की फसल, गर्मी में जो बोया जाता है वो खरीफ की फसल, बोया जाने वाले से देखिएगा काटने से नहीं, ठीक है, बोए जाने वाली फसल से इसका विभाजन होता है। तो रबी की फसल जाड़े में, गर्मी की खरीफ की, और इन दोनों के बीच में जो फसल होता है उसी को जायद का फसल कहते हैं। ऑप्शन देख रहे होंगे सरसों गेहूं रबी की फसल है जो अक्सर एग्जाम में पूछता है, धान खरीफ की फसल है अक्सर जो एग्जाम में पूछता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में गरीबी की माप का आधार क्या है? प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति उपभोग, कृषि उत्पाद, वेतन। अक्सर एग्जाम में पूछता है ये प्रश्न, रटे रहिएगा। यानी भारत में गरीबी की माप का आधार प्रति व्यक्ति उपभोग है। याद रखिएगा, ये पूरा सेट किसी में काम आएगा, किसी एग्जाम को दीजिए सब में काम आएगा। यानी भारत में गरीबी का आधार क्या है? प्रति व्यक्ति उपभोग। ऑप्शन पहला दिया है प्रति व्यक्ति आय, आपको बताना है प्रति व्यक्ति आय भारत में सबसे पहले कौन निकाला था, आप उसका नाम बताना है। और तीसरा जो ऑप्शन दिया है कृषि उत्पादन, तो बताइए कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना 1960 में हुआ, किस स्थान पे हुआ, आपको ये बताना है। और वेतन के विषय में आप बता दीजिए कि सबसे अधिक वेतन इंडिया में किस व्यक्ति का है, अकेले किस व्यक्ति का वेतन सबसे अधिक महीना है, 5 लाख महीना किसका वेतन है, आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रा अधिनियम के अनुसार वर्तमान में सबसे छोटा सिक्का कौन सा है? मुद्रा अधिनियम के अनुसार वर्तमान में सबसे छोटा सिक्का किसका है? ऑप्शन है 10 रुपए का, ऑप्शन है 5 रुपए का, ऑप्शन है 1 रुपए का, ऑप्शन है 50 पैसे का। तो सबसे छोटा सिक्का जो है याद रखिएगा 50 पैसे का है, लेकिन इसके साथ शर्त है कि यह कुछ लिमिट में ही एक साथ चल सकता है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सूचना प्रौद्योगिकी का वह उपयोग जिससे समाज की आवश्यकता पूरा करने हेतु सरकार की क्षमता से सुधार करने के लिए किया जाता किया जाता है, क्या कहलाता है? ई व्यापार, ई प्रशासन, ई शासन, ई विपणन। तो आंसर होगा ई शासन। नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्ञान तक पहुंचने की किस विधि में संयुक्त रूप से विशिष्ट से समान की ओर और समान से विशिष्ट की ओर बढ़ने पर बल दिया जाता है? ऑप्शन है पहला आगमन विधि, दूसरा है निगमन विधि, तीसरा है वैज्ञानिक विधि, चौथा है प्रयोजन विधि। आंसर होगा वैज्ञानिक विधि। वैज्ञानिक विधि में ऐसा दिया जाता है। आप बताइए आगमन विधि के जनक और निगमन विधि के जनक कौन है, प्रयोजन विधि के जनक कौन है, आपको बताना है। तो प्रयोजन विधि के जनक किलपैट्रिक है, जॉन डीवी के शिष्य। आगमन विधि, जब समान बातों से नई बातों को निकाला जाए वो या नई चीज किया जाए तो आगमन, और पुराना से पुराना रहा तो निगमन, ठीक है। आंसर क्या होगा इसका? तीसरा वैज्ञानिक विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रयोगात्मक शोध में किस प्रक्रिया की आवश्यकता नहीं है? ऑप्शन है अवलोकन, दूसरा है जोड़ तोड़, तीसरा है नियंत्रण, चौथा है विषय विश्लेषण। तो विषय विश्लेषण की आवश्यकता नहीं है, आंसर होगा विषय विश्लेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेबसाइट का एड्रेस क्या कहलाता है? Domain, URL, spam, OCR.
आंसर होगा यू आर एल. और क्वेश्चन है, अनुसंधान में एक समान परीक्षण में प्राथमिकता दी जाती है। पहला ऑप्शन विश्वसनीयता को, दूसरा प्रयोग को, तीसरा वस्तुनिष्ठता को और चौथा उपयुक्त सभी को। आंसर होगा उपयुक्त सभी को। आदित्य क्लास Exam Guru के इस क्लास को आपने इतने देर तक देखा, इसलिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हमारी टीम द्वारा UPHESC 2023 विज्ञापन संख्या इक्यावन के लिए स्पेशल टेस्ट पेपर तैयार किया गया है, जो है जिसकी वैलिडिटी एग्जाम तक रहेगी जब भी आप चाहें। इसमें सुविधा क्या है कि ये तो ये फर्स्ट पेपर के लिए है और टीम द्वारा, अनुभवी टीम द्वारा इसको तैयार किया गया है। ये टेस्ट पोर्टल है, लेकिन टेस्ट पोर्टल होने के बाद भी इसका जो है इसमें आपको फ्री में सुविधा क्या मिल रहा है कि पूरे कोर्स का सिक्स यूनिट का पीडीएफ नोट्स एक एक हेडिंग वाइज हिंदी इंग्लिश में आपको मिलेगा। आप इसका डीमो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके देख सकते हैं, उसमें है मॉडल पेपर मिलेगा सौ से ऊपर, समझ लीजिए। सिलेबस वाइज टेस्ट मिलेगा लगभग सौ से ऊपर, ग्रुप वाइज टेस्ट मिलेगा, गिनती नहीं है। सालवर्ड पेपर पूरा 2014 से 21 तक के मिलेंगे। सिक्स यूनिट टेस्ट है, इस पीडीएफ के साथ जो है दिए गए हैं। टेस्ट वैलिडिटी एग्जाम तक है। इसका रेट उन्नीस सौ निन्यानवे रखा गया था, लेकिन एग्जाम टलने वाले वगैरह से देख रहे हैं जो कंडीशन है नौ सौ निन्यानवे रुपये है और लिमिट समय के लिए है। आगे इसका रेट बढ़ सकता है। आपको अच्छा लगे तो चाहे तो परचेज कर सकते हैं। इसके लिए सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करके आप जो है, या ये जो नंबर दिखाई दे रहा है स्क्रॉल करके, तो इस पर व्हाट्सअप नंबर पे आप हेलो लिख के भेजेंगे, आपको एक सॉफ्टवेयर की लिंक जाएगी और उसे इंस्टॉल करके आप डीमो में पड़े टेस्ट पीडीएफ को आप परचेज कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप में जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चाहें तो ज्वाइनिंग ले सकते हैं, सभी सूचनाएं उस पर दी जाती हैं। ओके, आपको जैसा लगे। नेक्स्ट।